Hiii guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, कल हमने वीडियो में किया था नियोजन। नियोजन अच्छे से आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आज हम पढ़ेंगे उसका नेक्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप, जो कि है आपके Oraganisation मीन्स की संगठन। सो, हम देखते हैं Oraganisation क्या है बेसिकली। सो स्टूडेंट, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक Share Subscribe करना नहीं भूलिएगा। ध्यान से पढ़िएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप डेफिनेटली पेपर में उसको कर पाएंगे। ओके, चलिए, ओके, संगठन की बात करते हैं। बेसिकली संगठन क्या होता है? देखिए, कोई भी इंसान किसी भी कार्य को अकेला नहीं कर सकता, उसके लिए उसको किसी ना किसी की ज़रूरत होती है। मीन्स कि उसको किसी ना किसी के साथ की ज़रूरत होती है, हेल्प की ज़रूरत होती है, क्योंकि कोई भी इंसान अकेला कार्य नहीं कर सकता। ठीक है, सो इसीलिए उसको क्या बोलते हैं, Oraganisation. बेसिकली क्या मीन होता है, संगठन शब्द की जो आपकी उत्पत्ति हुई थी वो किससे हुई थी, ऑर्गेनिज्म से हुई थी। ठीक है, आप ये देख लीजिएगा, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ऑर्गेनिज्म से हुई थी। और आपके ऑर्गेनिज्म में ऑर्गन्स का क्या मतलब होता है, ऑर्गन्स का मतलब होता है अंग। ठीक है, ऑर्गन्स का क्या मतलब होता है, अंग से लिया जाता है। ठीक है, जो कि हमारे शरीर के सभी अंगों की बात करता है ये। और किसी भी कार्य को हमें करना है, कोई भी कार्य करना है, जैसे हमारे को शरीर के सभी अंग कार्य करते हैं, हाथ, नाक, कान, पैर, जीभ, आंख, सभी काम करते हैं और सबका अलग-अलग काम होता है, उनको क्या काम करना है। उसी तरह से जब घर में, बाहर, वर्क प्लेस पर किसी भी जगह पर अगर किसी इंसान को कोई काम करना है तो वो अकेला नहीं कर सकता, उसके लिए उसको अपने साथ रहने वाले सदस्यों की सहायता की ज़रूरत पड़ती है। तो इसको बोलते हैं संगठन। किसी भी कार्य को मिलजुल कर करना, किसी की हेल्प से करना, वो होता है संगठन। सो, इसमें बेसिकली क्या होता है, अगर मैं आपको संगठन की एक सिंपल परिभाषा बताऊं तो इसमें होता है, संगठन जो होता है बेसिकली व्यक्तियों का एक ग्रुप होता है। ठीक है, संगठन क्या होता है, व्यक्तियों का समूह होता है। ठीक है, जो कि एक नेता के निर्देशन में सामान्य उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सहयोग करते हैं। व्यक्तियों का समूह होता है। ठीक है, और ये क्या करते हैं, आपने देखा होगा घर में एक मुखिया होता है, उसके निर्देशानुसार सभी कार्य संपन्न किए जाते हैं, उद्देश्यों की पूर्ति की जाती है। सो इसी तरह से होता है संगठन। संगठन में व्यक्तियों का समूह होता है और एक घर, एक जो ऐसा इंसान जो घर में सही निर्णय लेता है, घर का मुखिया होता है, बड़ा होता है, वो नेता के रूप में कार्य करता है। निर्देशा, उसके निर्देश पर घर के सभी व्यक्ति कार्य करते हैं, ठीक है। सो चलिए इसमें आगे हम देखते हैं संगठन की प्रक्रिया के चरण। संगठन की प्रक्रिया के स्टेप्स जो आ रहे हैं इनमें फर्स्ट देखिए क्रियाओं का निर्धारण। क्रियाओं के निर्धारण की अगर बात की जाए तो लक्ष्य प्राप्ति करनी होती है। जब लक्ष्य प्राप्ति के लिए योजना बनाने के बाद उसे क्रियान्वित करना, करने के लिए क्रियाओं की, क्रियाओं का निर्धारण करना सॉरी ज़रूरी होता है। इसके लिए आवश्यक क्या होता है, सभी पहले जितने भी कार्य होते हैं उनको परिभाषित कर लिया जाता है, ठीक है, उनकी पहले उनको परिभाषित कर लिया जाता है। कोई भी कार्य उसकी प्रकृति कैसी है, उसका आकार कैसा है, उद्देश्य है तथा उसके जो भी उसमें निहित जो भी उत्तरदायित्व है, मीन्स कि किसी भी कार्य को करना है तो उससे रिलेटेड जो भी हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उत्तरदायित्व हैं, उनको ध्यान में रखते हुए जो सब एक्टिविटीज़ होती है, मीन्स कि उपक्रियाएं मैंने आपको बताई थी ना, जो सब एक्टिविटीज़ होती हैं उनको टुकड़ों में क्या किया जाता है, विभाजित किया जाता है और फिर अलग-अलग व्यक्तियों को कार्यों का सौंपा जाता है। मीन्स कि आपको कोई कार्य करना है, उस कार्य को करने में कौन-कौन से आपकी चीज़ें आएंगी तो हर व्यक्ति को अलग-अलग सौंप दिया जाता है, मीन्स कि सब एक्टिविटीज़ में बांट दिया जाता है, देन उस कार्य को किया जाता है। ओके, नाउ नेक्स्ट आ रहा है आपकी क्रियाओं का समूहीकरण। क्रियाओं के समूहीकरण में क्या होता है, क्रियाओं का समूहीकरण जो है वो संगठन का एक सेकंड स्टेप माना जाता है, ठीक है, दूसरा स्टेप माना जाता है। सो स्टूडेंट्स आप ये ध्यान रखिएगा कि हम जो बात कर रहे हैं स्टेप्स की, आपको नियोजन के मैंने स्टेप्स बताए, आपको आज संगठन के स्टेप्स भी बता रही हूँ। सो आप ध्यान रखिएगा कि कौन सा स्टेप जो है वो कौन से जो है गृह व्यवस्था की प्रक्रिया के कौन से चरण में आ रहा है, ठीक है। समूहीकरण क्या होता है, इसमें दो समान प्रकार की क्रियाएं होती हैं, जो क्रियाएं एक दूसरे से क्या होती हैं, रिलेटेड होती हैं, संबंधित होती हैं, उन्हें एक साथ रखते हैं। मीन्स कि जो भी कार्य करना है, दो कार्य हैं वो जो एक दूसरे से संबंधित होते हैं उनको एक साथ रखते हैं। जैसे कि आपको मैं एक सिंपल सा उदाहरण दे देती हूँ। मीन्स कि किचन का कोई काम है, उसमें घर के सदस्य हैं, घर के सदस्यों में जैसे किसी का नाम समझ लीजिए अनीता है, ठीक है, उसको क्या करना आता है किचन का, मतलब उसको रोटी बनाना आता है, किसी को सब्जी बनाना आता है, ठीक है। तो इस तरह से जिसको जो काम आता है उसको बांट दिया जाता है, क्रियाओं का समूहीकरण, ठीक है। साफ सफाई का कार्य, जैसे जिसको साफ सफाई का कार्य करना नहीं आता उसको वो कार्य नहीं दिया जाता। घर के सदस्यों को, चाहे वो वर्क प्लेस हो, वर्क प्लेस के एम्प्लॉयज़ को, उस इंसान को उसकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग, उसकी योग्यता के अकॉर्डिंग, उसकी जो उसमें कौशल है उसके अकॉर्डिंग कार्य करने के लिए दिया जाता है, ठीक है। नाउ आपके नेक्स्ट आ रहे परिवार के सदस्यों के मध्य का कार्यों का विभाजन। मीन्स कि आप जो फैमिली मेंबर्स हैं उसके बीच में कार्यों का क्या किया जाता है, विभाजन किया जाता है। इस तरीके से किया जाता है, इस सूझबूझ के साथ और विवेकपूर्ण निर्णय लेकर किया जाता है कि सभी व्यक्ति जो हैं उनकी उसमें रुचि का ध्यान रखा जाए, ठीक है, क्षमता का ध्यान रखा जाए, प्रतिभा कैसी है उसमें ये ध्यान रखा जाए। उसके अलावा व्यक्ति किस कार्य में कुशाग्र है, कौन सा व्यक्ति किस कार्य में अच्छा है, सो उसके अकॉर्डिंग उनको कामकाज दिया जाता है। सो कार्य नेक्स्ट आता है आपके अधिकारों का सौंपा जाना, ठीक है। अधिकारों का सौंपा जाना में देखिए, इसमें चाहे कोई संस्था हो या घर हो, परिवार हो, उसमें प्रत्येक जो सदस्य होते हैं उनको केवल ऐसा नहीं है कि उनको सिर्फ कार्य ही दिया जाएगा कि आपको ये कार्य करना है कर दिया, ऐसा नहीं है। उनको कुछ ऐसे आवश्यक अधिकार भी दिए जाते हैं ताकि वे अपने उत्तरदायित्वों को, अपने कर्तव्यों को अपनी पूरी निष्ठा के साथ करें, ठीक है। और बिना उत्तरदायित्वों के अगर आप किसी भी कार्य को सौंपते हैं तो वो आपका कार्य अच्छे से नहीं कर पाएगा। इसीलिए क्या करते हैं कि वो इंसान रिस्पॉन्सिबल बने, इसलिए उसको कार्य दिया जाता है और पूरी निष्ठा के साथ करे, इस तरीके से उसको कार्य सौंपा जाना चाहिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आ रहा है आपके समन्वय, संतुलन एवं संबंध स्थापित करना। समन्वय, संतुलन एवं संबंध स्थापित करना। सो ये बात हो रही है, ये आपका लास्ट जो स्टेप है आपके संगठन का। सो ये आ रहा है आपके समन्वय, संतुलन एवं संबंध स्थापित करना। मीन्स कि आपका जो भी परिवार के सदस्य हों, चाहे वो इंस्टीट्यूट के कर्मचारी हों, एम्प्लॉयज़ हों, उनके आपस के अंदर जो भी है वो क्या होना चाहिए, एडजस्टमेंट करने का गुण होना चाहिए, संतुलन और उनके आपस में जो है संबंध अच्छे होने चाहिए। उनके चाहे गृहिणी है उसको प्रत्येक सदस्य के मध्य समन्वय बनाए रखना चाहिए। मीन्स कि ऐसा नहीं होना चाहिए किसी को काम कम दिया किसी को ज़्यादा दिया तो उन दोनों के आपस में क्लैश हो जाए। मेंटालिटी क्या हो जाती है कि उसको कम दिया मुझे ज़्यादा दिया। ऐसी चीज़ें कर्मचारियों के बीच में भी आती हैं, इंस्टीट्यूट्स में जहाँ लोग काम करते हैं एक साथ वहाँ भी आती है। सो इस तरह से आपको कोई भी जो नेता है, जो आपके जो मुखिया है घर का, जो कार्य सौंप रहा है, जिसके निर्देश पर सभी लोग कार्य कर रहे हैं, सो उसको ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जो आपके जो सदस्य काम करने वाले हैं उनके बीच में क्या हो, समन्वय होना चाहिए, संतुलन और उनके संबंधों में, उनके आपस में मध्य जो संबंध है वो अच्छे रहें। इस तरीके से समन्वय बनाए रखना। ओके, ये था आपका संगठन। आई होप आपको संगठन समझ में आ गया होगा। उसके अलावा संगठन का आ, में और कोई जानने वाली बहुत ज़्यादा बात नहीं है। संगठन के अगर महत्व की बात करें तो महत्व में आप देखिए प्रबंधकीय कार्य क्षमता में वृद्धि करना है, ठीक है। संगठन का जो है मीन्स मेन जो प्रबंधकीय कार्य है क्षमता में वृद्धि करना होता है। विभिन्न कार्यों का अनुपातिक व संतुलित संतुलित महत्व होता है। भ्रष्टाचार को रोकना होता है। मीन्स कि आप कोई भी कार्य है अगर चार लोगों के बीच में बांट देंगे तो वहाँ पर भ्रष्टाचार भी रुकेगा, क्योंकि अगर एक अकेला आदमी होगा करने वाला तो वो उस चीज़ को बढ़ावा देता है। सो इस भ्रष्टाचार को रोकना, विकास को बढ़ावा देना, प्रबंधकों के विकास व प्रशिक्षण में सहायता देना, ये सब चीज़ें जो है ये महत्व में आ जाती हैं, ठीक है, संगठन के। नेक्स्ट आ रहा है आपके नियंत्रण। नियंत्रण देखिए क्या होता है बेसिकली, नियंत्रण होता है जो योजना को क्रियान्वित करती है। नियंत्रण क्या होता है, जो कि योजना को क्रियान्वित करती है वो होता है आपके नियंत्रण। इसमें आगे अगर बात की जाए और संगठन को गति प्रदान करती है, नियंत्रण जो है योजना को करेगी क्रियान्वित, ठीक है, योजना को करेगी आपके क्रियान्वित एंड आपके उसमें संगठन को क्या करती है, गति प्रदान करती है, ठीक है। उसके अलावा देखिए बेसिकली नियंत्रण होता क्या है। नियंत्रण शब्द का अर्थ जो होता है इसमें आपके किसी भी कार्य को निष्पादन पूर्व निश्चित योजना बनाना, निर्देशों के उद्देश्य, ठीक है, जो भी निर्देश हैं उद्देश्य और सिद्धांतों के अनुरूप हो रहा है या नहीं, मीन्स कि हमने जो भी कार्य करना है उस कार्य का ध्यान रखना कि जो हमने उद्देश्य बनाए थे, लक्ष्य बनाए थे, उसके अनुरूप कार्य हो रहा है या नहीं, और अगर नहीं हो रहा है तो ये जानना कि वो क्यों नहीं हो रहा है और उस कार्य को सही ढंग से ना हो पाने के पीछे कौन उत्तरदायी है और उसके सुधार कैसे किया जाना चाहिए, सुधार के क्या उपाय किए जाने चाहिए, ये होता है नियंत्रण, ठीक है। किसी भी कार्य पर नियंत्रण, और किसी भी कार्य पर नियंत्रण कैसे किया जाएगा, जब हमें ये पता लगेगा कि हम अपने कार्य में सफल क्यों नहीं हो पा रहे हैं, हमारा कार्य सही से चल रहा है नहीं चल रहा, हमने जो लक्ष्य उद्देश्य बनाए वो लक्ष्य उद्देश्य है हमारे पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे, क्यों नहीं हो रहे, किसकी वजह से नहीं हो रहे, और अगर आ, तो हमें जो सुधार करना है उसके भी हमें उपाय करने हैं। उसके अलावा अगर हम और बात जानें नियंत्रण के बारे में, तो पारिवारिक उद्देश्यों लक्ष्यों की पूर्ति के लिए जो हम नियोजन नियोजन बनाते हैं, मीन्स कि जो भी हम योजनाएँ बनाते हैं, ठीक है, वो नियमित रूप से चल रही हैं या नहीं चल रही, सो ये जानने के लिए क्या करते हैं, कार्य को क्रियान्वित करते हैं, उसकी जांच पड़ताल करते हैं और आवश्यक रूप से उसके अंदर सुधार करके नियंत्रण करते हैं। सो ये बेसिकली एक डेफिनेशन थी, नियंत्रण बेसिकली ये होता है, ठीक है। नाउ देखते हैं हम नियंत्रण के चरण। नेक्स्ट आ रहा है आपके नियंत्रण के चरण। नियंत्रण के चरण में बात करें तो फर्स्ट जो स्टेप आता है क्रियान्वयन को शक्ति प्रदान करना। क्रियान्वयन को शक्ति प्रदान करना मीन्स कि जो भी कार्य किया जा रहा है उसके अंदर इस तरह से एक पावर डालना कि वो कार्य जो है अपने लक्ष्य उद्देश्यों तक इजीली पहुंच जाए, ठीक है।
शक्ति प्रदान करने का मतलब क्या है बेसिकली? मीन्स कि आप किसी को कार्य सौंप रहे हैं लेकिन वो उस कार्य को अच्छे से नहीं कर पा रहा है, उसमें इतनी क्षमता नहीं है कि वो उस कार्य में सही, गलत, उचित, अनुचित के बारे में अच्छे से सोच समझ सके या कार्य कर सके, उसमें इतना आत्मबल नहीं है या आत्मविश्वास की कमी है। सो क्या करना चाहिए कि जो भी कार्यकर्ता होते हैं योजना को सफल बनाने के लिए उनको क्या करना चाहिए, कार्यकर्ताओं को, कर्मचारी हो गए, परिवार के जो भी सदस्य होते हैं उनको सबको क्या करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, उनको प्रेरणा दी जानी चाहिए ताकि वो कार्य अच्छे से करें। और मोटिवेशन कैसे मिलता है, एक सिंपल सा एग्जाम्पल दे देती हूँ कि जब हमें कोई भी बच्चा है हमारा, अगर वो पढ़ता नहीं है, स्कूल नहीं जाना चाहता, स्टडी में उसका ध्यान नहीं है, तो हम उसको क्या देते हैं, हम उसको एक ऐसा बोलते हैं ना कि अगर आपके अच्छे मार्क्स आएंगे तो हम आपको ये दिलाएंगे, मीन्स किसी ना किसी चीज़ का उनको लालच दिया जाता है कि हम आपको चॉकलेट दिलाएंगे, हम आपको, आजकल तो स्मार्टफोन का है कि स्मार्टफोन दिलाएंगे, आपको लैपटॉप दिलाएंगे, आपको साइकिल दिलाएंगे। सो इस तरह की चीज़ें बोलने पर बच्चा क्या करता है, अपना काम अच्छे से करता है। ये होता है मोटिवेशन। सो क्रिया क्रियान्वयन को शक्ति प्रदान की जाती है, किससे, मोटिवेशन से उनको प्रेरणा दी जाती है। नेक्स्ट आ रहा है आपकी जांच निरीक्षण करना। जांच का निरीक्षण करना में क्या आता है, आप इसमें कर सकते हैं जैसे कि नियंत्रण का ये सेकंड स्टेप माना जाता है। मीन्स कि कोई भी कार्य चल रहा है वो उस वो क्रियान्वित हो रहा है और उसकी परिस्थितियों की जांच करना कि वो किन परिस्थितियों में हो रहा है, सही से हो रहा है या नहीं हो रहा। जांच परीक्ष निरीक्षण से आप समझ जाएंगे कि क्रियान्वित जो कार्य हो रहा है, जो कार्य चल रहा है, उसका जांच करना, उसको एनालाइज, उसके ऑब्जर्वेशन करना, ठीक है, उसको ऑब्जर्व करना कि वो सही से हो रहा है या नहीं। इसके अंदर क्या आ जाता है, बेसिकली जांच करने के दो सिद्धांत आ जाते हैं, बताती हूँ आपको। इसके अंदर देखिए फर्स्ट आ जाता है आपके मार्गदर्शन, ठीक है, फर्स्ट आएगा इसके अंदर मार्गदर्शन और आपके इसके अंदर सेकंड आ जाता है निर्देशन, ठीक है। जांच निरीक्षण करना के अंदर फर्स्ट आता है, दो महत्वपूर्ण तत्व आते हैं, मार्गदर्शन, दूसरा निर्देशन। मार्गदर्शन जो है इसमें व्यक्तियों के क्या कर, करे जाते हैं, गुणों को, रुचियों को, कार्यक्षमताओं के आधार पर उनको धीरे धीरे कार्य के विषय के बारे में ज्ञान करवाया जाता है। मीन्स कि आप किसी भी व्यक्ति को कोई कार्य दे रहे हैं, आपको उसका ध्यान रखना है कि उसकी रुचियां क्या हैं, उसकी योग्यता क्या है, उसकी कार्यक्षमता क्या है। अगर अगर उनमें किसी कार्य को करने की क्षमता कम है, रुचियां उसकी उस कार्य में नहीं है, तो उसको धीरे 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 उस विषय के बारे में क्या किया जाता है, ज्ञान दिया जाता है, ठीक है। और जैसे जैसे व्यक्ति वो कार्य सीखता जाता है उसमें कुशलता आती जाती है। ये होता है मार्गदर्शन करना, एक सही गाइड करना, ठीक है।
नॉर्म आपने एक प्रोवर्ब सुना होगा, learning makes a man perfect, means कि इंसान जितना ज़्यादा सीखता है वो उतना ज़्यादा परफेक्ट होता जाता है उस कार्य में। सेकंड आता है आपके निर्देशन। निर्देशन की बात की जाए तो परिवार के जितने भी सदस्य होते हैं, कर्मचारी होते हैं, जो भी कार्य करते हैं सभी प्रकार के, उनको क्या किया जाता है, आवश्यक निर्देश उनको पहले ही दे दिए जाते हैं। मीन्स कि उनको डायरेक्शंस पहले ही दे दी जाती है। निर्देशन होता है बेसिकली डायरेक्शन कि आपको इस कार्य को इस स्तर पर, इस गुणों को महत्वपूर्ण, इस गुणों को ध्यान में रखते हुए इस कार्य को पूरा करना है। ठीक है, ये होता है आपके जांच निरीक्षण के दो महत्वपूर्ण तत्व हैं, मार्गदर्शन और निर्देशन। नेक्स्ट आता है समायोजन, समायोजित करना। समायोजित करना के अंदर क्या आ जाता है, समायोज मीन्स कि कोई भी जो भी सदस्य कार्य कर रहे हैं तो उनके और आपस में दूसरे सदस्यों के बीच में एक एडजस्टमेंट का भाव होना चाहिए। मीन्स कि कोई भी योजना अगर क्रियान्वित करते हैं उसके बाद कभी-कभी हमारे सामने ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती है जिसके कारण हमें क्या करने पड़ते हैं, हमारे जो भी हमने डिसीजंस लिए थे उनको चेंज करना पड़ता है। सो इस तरह से ऐसी परिस्थितियाँ नॉर्मली घरों में आती हैं, तो इसलिए इस परिस्थितियाँ जो होती है लगभग उन परिस्थितियों को कंट्रोल करना है तो एडजस्टमेंट क्या है, ज़रूरी है। ठीक है, मीन्स कि समय को ध्यान में रखते हुए अपने कार्य को करना, मीन्स कि हमने डिसीजन कोई लिया लेकिन हमें परिस्थिति को ध्यान में रखना है। उस वक्त अगर हमारी परिस्थिति उस कार्य को उस तरीके से करने में नहीं है जिस तरीके से हमने योजना बनाई थी, तो समटाइम्स क्या करना पड़ता है, अपने निर्णय बदलने पड़ते हैं। ठीक है, ये होता है समायोजित करना, मीन्स कि एडजस्टमेंट करना। आपके आता है नियंत्रण की विशेषताएं। देखिए नियंत्रण की विशेषताएं सिंपल है। नियंत्रण एक प्रबंधकीय कार्य, बिल्कुल प्रबंध की जरूरत होती है। सतत चलने वाली प्रक्रिया, बिल्कुल नियंत्रण जो है सतत चलने वाली प्रक्रिया, कोई भी कार्य चल रहा है उसके अंदर समय समय पर क्या करते हैं, ध्यान रखना पड़ता है कि कार्य ढंग से अच्छे से हो रहा है नहीं, तथ्यों को पर आधारित है, बिल्कुल जो भी डेटाज होते हैं उन्हीं को बेस मानते हुए जो है ये नियंत्रण का कार्य किया जाता है। उसके अलावा एक संपूर्ण पद्धति है, बिल्कुल सही बात है, संपूर्ण पद्धति है, इससे हमें ज्ञान हो जाता है कि हमारा कार्य अच्छे से चल रहा है नहीं, सो हमें क्या चेंजेस करने हैं, क्या उपाय करने हैं इनको सही हमारे लक्ष्यों तक, उद्देश्यों तक पहुंचने के लिए। ठीक है, उसके अलावा आता है नियंत्रण हस्तक्षेप से भिन्न है। नियंत्रण हस्तक्षेप से भिन्न क्यों है? क्योंकि सबको कार्य दे दिए जाते हैं, सभी अपना अपना कार्य करते हैं, सबकी तरफ सब को के कार्यों को जांच निरीक्षण की जाती है, ध्यान में रखा जाता है, सो उसके अंदर हस्त हस्तक्षेप से क्या है, ये भिन्न है। नियंत्रण सकारात्मक व नकारात्मक दोनों होता है, बिल्कुल होता है। नियंत्रण जो है सकारात्मक भी होता है और नकारात्मक भी हो सकता है। नियंत्रण सकारात्मक नकारात्मक से मतलब है वही सेम बात कि अगर समटाइम्स हमें सिचुएशन को देखते हुए अगर कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, परिस्थितियां बदल जाती हैं, तो हमें चेंजेस लाने पड़ते हैं। ठीक है, वो होता है सकारात्मक व नकारात्मक। नियंत्रण प्रबंध के सभी स्तरों पर लागू होता है, बिल्कुल सही बात है।
आपके नियंत्रण जो है प्रबंध के सभी स्तरों पर लागू होता है। कोई भी प्रबंध कर रहे हैं, किसी भी तरह का मैनेजमेंट कर रहे हैं, तो उसके जितने भी स्टेप्स हैं, जितने भी स्तर हैं, सभी स्तरों पर जो प्रबंध है वो क्या होता है, नियंत्रण जो है वो लागू होता है। नियंत्रण नियोजन पर आधारित है, बिल्कुल सही बात है। योजना सबसे फर्स्ट स्टेप था गृह प्रबंध प्रक्रिया का, और जो नियोजन है उसी पर आधारित क्या नियंत्रण उसी पर आधारित होता है, क्योंकि हमने पहले जो योजना बनाई है उसी को ध्यान में रखते हुए हमारे आगे के सभी कार्य पूरे होते हैं। नियंत्रण का क्षेत्र व्यापक है। नियंत्रण का क्षेत्र व्यापक है क्योंकि नियंत्रण केवल मानवीय क्रिया क्रियाओं का किया जाता है। नियंत्रण किसका किया जाता है? सिर्फ मानवीय क्रियाओं का किया जाता है, क्योंकि सामग्री हो जाए, पूंजी हो गई, उत्पादन, क्रय विक्रय आदि स्तर पर भी किया जाता है, यंत्र पर किया जाता है। सो ये चीज़ें ध्यान रख, रखने वाली है। नियंत्रण का क्षेत्र क्या है? व्यापक है। ठीक है, चलिए ये था आपका नियंत्रण। I hope student आप सबको ये समझ में आ रहा होगा, इजीली समझ में आ रहा होगा। सो हमारा लास्ट स्टेप जो आ रहा है वो है आपके मूल्यांकन। गृह प्रबंध प्रक्रिया का फोर्थ जो स्टेप है मूल्यांकन। मूल्यांकन क्या होता है? जो भी हम कार्य करते हैं, किए गए कार्य, किए गए कार्य को ध्यान में रखना कि, कि और इवैल्यूएट करना कि हम अपने किस लक्ष्य तक पहुँचे हैं, हमने जो लक्ष्य उद्देश्य बनाए थे वो हमारे पूरे हुए हैं या नहीं पूरे हुए, अपने कार्य का मूल्यांकन करना। ठीक है, ये होता है मूल्यांकन। अपने कार्य में कितनी सफलता मिली है, ठीक है, वो मूल्यांकन होता है, ये ध्यान रखना। मीन्स कि जब आपका कार्य पूरा हो जाता है, मूल्यांकन बेसिकली evaluation करना, इवेल्युएट करना अपने किए गए कार्य को। कोई भी कार्य है जब वो कंप्लीट हो जाता है सो उसमें ये चीज़ देखना कि हमारे जो लक्ष्य और उद्देश्य हमने बनाए थे हम उस पे कहाँ तक सफल हुए हैं, कहाँ तक नहीं सफल हुए हैं। अगर सफल हुए हैं तो अच्छी बात है और हमारे की हमारी योजना सफल रही, और अगर असफल हुए हैं तो असफलता का कारण क्या है, इन सब चीज़ों को ध्यान करना, इवेल्युएट करना, कहाँ कमी रह गई कार्य में, कहाँ नियोजन में कमी रह गई, कहाँ संगठन में कमी रह गई। सो ये सब चीज़ें ध्यान रखना क्या है, मूल्यांकन। ठीक है, मूल्यांकन के क्या होते हैं आपके, मूल्यांकन के बेसिकली दो प्रकार होते हैं, एक होता है सापेक्ष मूल्यांकन, दूसरा होता है आपके निरपेक्ष मूल्यांकन। सापेक्ष मूल्यांकन, इस प्रकार के मूल्यांकन में योजना की समाप्ति पर लक्ष्यों की प्राप्ति किस अंश तक हुई है इसकी तुलनात्मक विवेचना की जाती है। मीन्स कि कार्य खत्म होने के बाद योजना की समाप्ति हो गई, उसके बाद लक्ष्यों की प्राप्ति हमें किस हद तक हुई है, किस सीमा तक हुई है, इसका क्या किया जाता है, तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है।
यह सामयिक व साधारण होती है। मीन्स कि दो चीज़ों के बीच तुलना की जाती है कि हम अपने लक्ष्य, हमारे जो लक्ष्य है, उद्देश्य है, उसकी हम किस सीमा तक हम सफल हो पाए हैं। जिसमें क्या होता है, तुलना निम्न आधारों पर कर, करी जा सकती है। कैसे कर सकते हैं आप? पूर्व योजना से प्राप्त लक्ष्य, मीन्स कि पहले जो योजना बनाई थी उससे प्राप्त जो लक्ष्य है। और इसके अलावा आपके सेकंड आ जाता है वर्तमान योजना के लिए निश्चित किए गए कार्य, मीन्स कि वर्तमान में जो भी योजना है उसके लिए हमने जो भी कार्य निश्चित किए गए थे, जो भी लक्ष्य निश्चित किए गए थे, उसके आधार पर तुलना की जाती है। परिवार द्वारा प्राप्त लक्ष्य, ठीक है, परिवार के द्वारा हमें जो भी लक्ष्य प्राप्त हुआ उसके आधार पर तुलना की जाती है। मीन्स की मूल्यांकन जो है उसमें तुलनात्मक आधार जो है, सापेक्ष मूल्यांकन जो है वो तुलनात्मकता का आधार है और तुलनात्मक जो तुलना की जाती है वो इन इन चीज़ों को आधार मानते हुए की जाती है। व्यक्ति की कार्यक्षमता, ठीक है, व्यक्ति की कार्यक्षमता को ध्यान में रखकर तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। सो ये आपके सापेक्ष मूल्यांकन की बात हो रही है। नेक्स्ट आता है आपके निरपेक्ष मूल्यांकन। निरपेक्ष मूल्यांकन की बात की जाए तो इस प्रकार के मूल्यांकन में तुलना करने की जरूरत नहीं होती, नहीं है कि योजना कहाँ तक सफल हुई है। सापेक्ष में क्या था, आपको तुलना करनी है, लेकिन निरपेक्ष में क्या है, आप निरपेक्ष मूल्यांकन में क्या आपको यहाँ तुलना करने की जरूरत नहीं है कि आप, कि सफ, आप किस हद तक सफल हुए हैं, किस हद तक नहीं हुए। इसीलिए व्यवहारिक तौर पर इस मूल्यांकन का महत्व क्या हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, क्योंकि जहां तुलना नहीं हो रही, जहां आपको ये पता नहीं चल रहा कि आपका कार्य किस हद तक सफल हुआ है, कारण क्या थे, क्यों हुआ, किस आधारों को मानते हुए आप तुलना करते हैं कि किस, हम जानते हैं ना कि कार्य सफल क्यों नहीं हुआ, हु, अगर हुआ तो सफल हमारी योजना अच्छी थी इस वजह से हुआ, क्या क्या उसमें स्टेप्स हमने यूज़ किए, और अगर नहीं हुआ तो कहाँ कमी रह गई, किसकी वजह से रह गई, इसके लिए उत्तरदायी कौन है, समय ज़्यादा लग गया, कम लग गया किसी कार्य को करने में। सो ये सब चीज़ें तुलनात्मक होती हैं। और अगर निरपेक्ष मूल्यांकन की बात की जाए तो यहाँ तुलना करने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि यहाँ योजना कहाँ तक सफल हुई है इसको नहीं देखा जाता। व्यवहारिक तौर पर मीन्स कि प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो ये मूल्यांकन जो है उसको, उसका जो महत्व है वो बिल्कुल कम हो जाता है, बिल्कुल हो जाता है, क्योंकि जब आपको यही नहीं पता लगेगा कि आपका किया गया कार्य कितना सफल हुआ, कितना असफल हुआ है, सो आप नेक्स्ट जो भी कार्य करेंगे सो आप उसके अंदर कैसे सुधार लेकर आएंगे, सो सुधार की आवश्यकता पड़ती है। तो evaluation का मतलब ही बेसिकली यही होता है कि अपने कार्य की सफलता असफलता के बारे में जानना। ओके, सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक, मूल्यांकन, जो आपके गृह व्यवस्था की प्रक्रिया के चरण चल रहे थे। नियोजन मैंने आपको लास्ट वीडियो में करवाया था और अभी आपको आज के वीडियो में मैंने संगठन, नियंत्रण और मूल्यांकन ये चारों स्टेप्स करवा दिए हैं। सो आप अच्छे से पढ़िएगा। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक Share Subscribe करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye.